आज हम बात करेंगे lic के बारे में, डायरेक्ट आते हैं पॉइंट पे। और सो, अगर वीडियो पर आप नया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, शेयर भी कीजिए अगर कर सकते हैं अपने दोस्तों को, ठीक है। ओके, सो lic इंश्योरेंस में भी क्या करना है, क्योंकि बहुत ये भी शेयर जब से आया है तब से उतना खासा चला नहीं है, ठीक है। अगर इसके Chart Pattern की बात करें तो अभी जो देखने को मिल रहा है वो थोड़ा सा जो है ओवरबॉट टेरिटरी में चला गया है। ये देखो, ये आर एस आई देख रहे हो, ये जो एरिया आर एस आई का, ये एरिया क्या है, ये ऑल टाइम जैसे ये ऊपर बनाता है यहाँ से तो करेक्ट होता है, करेक्ट होके देखो ये जितनी भी करेक्ट होता है तो ये इतने पाता है इस लेवल पे, ठीक। <coughs> जितनी बार यहाँ से करेक्ट हुआ देखो, करेक्ट होके यहाँ पे आता है, ठीक है। अगर ये यहाँ से करेक्ट होके आएगा भी, हो सकता है थोड़ा पुल बैक दे, कहाँ तक जानते हो, ये एरिया तक। तो अभी मैं सारा जो है <clears throat> डिलीट करके इस पर एक ट्रेंड लाइन डाल देता हूँ। देखो एक हॉरिजॉन्टल लाइन डाल रहा हूँ यहाँ पे। ये जो है lic वाला स्टॉक अगर पुल बैक करता है तो यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है, ये एरिया पे 740 पे, ठीक है। और फिर यहाँ से ये अपसाइड के लिए दिखाया और फिर ऑल टाइम हाई की तरफ जाए ये, ये जो है ये स्टॉक यहाँ से ऑल टाइम हाई की तरफ जाए। <coughs> तो मैं अपने में स्टॉक में ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक, सपोर्ट तो यहाँ पे लिख देता हूँ, <coughs> सॉरी, ये सपोर्ट यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, ठीक। तो अगर किसी को बनाना है बाइंग पोजीशन तो देखो मैं डायरेक्ट एडवाइस नहीं कर सकता आपको, भी सिर्फ Chart Pattern बता सकता हूँ यहाँ पे, और बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से संपर्क करें, उनसे इन्वेस्ट के लिए, इन्वेस्टिंग करने के लिए उनसे डिस्कस कर सकते हैं आप। बट यहाँ पे जो Chart Pattern ये बता रहा है कि यहाँ पे लेना थोड़ा सा भी रिस्की हो सकता है, क्योंकि मंडे को जो मार्केट ओपन होगी तो हो सकता है मंडे को मार्केट में करेक्शन आए, ठीक है। अगर मार्केट में करेक्शन आएगा तो ऑब्वियस सी बात है स्टॉक करेक्ट होगा, ठीक। अगर स्टॉक करेक्ट होगा आपको नीचे कितना परसेंट पे चेक कर लेते हैं अभी इसमें कि ये कितने नीचे कितने परसेंट पे आपको ये मिल सकता है दोबारा। तो अगर प्राइस रेंज देखेंगे, ये है मान लो, अगर ये, ये देखते हैं तो लगभग 10% जिसका सपोर्ट बन रहा है यहाँ से 10% करेक्शन आ सकता है। मैं नहीं कह रहा हूँ आ जाएगा, मैं कह रहा हूँ आ सकता है सपोर्ट के रूप में, ठीक। लेकिन मैंने टॉप से वो कर दिया, एक सेकंड, टॉप से नहीं, इसमें जिस लेवल पे है ये, अगर उस लेवल से भी देखा जाए तो भी 7% का करेक्शन, सात साढ़े सात परसेंट का करेक्शन आ सकता है, ठीक है।
और अगर ये थोड़ा सा, अगर ये सही से ड्रॉ किया जाए ना तो ये लाइन पे, ठीक, तो ये लगभग वही टेन परसेंट मान के चलो, साढ़े नौ दस परसेंट का करेक्शन अगर मिल गया इस लेवल से, बहुत अच्छी पोजीशन हो जाएगी बाई करने के लिए LIC में, क्योंकि सारे स्टॉक्स ऑल टाइम हाई लगा रहे हैं। तो ये भी इंश्योरेंस का स्टॉक है, इनका अच्छा खासा मार्केट कैप है, सबसे बड़ी कंपनी है इंश्योरेंस सेक्टर में, तो ये अच्छा खासा जो है मुनाफा बना के आगे आने वाले टाइम में दे सकता है अगर आप इसको सपोर्ट पे बाई करें। सपोर्ट पे भी कैसे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये जो है एवरेज, ये ट्वेंटी मूविंग एवरेज जो है इस पे आ भी रहा है ना, तो ये सपोर्ट यहीं बनेगा, ये इस तरीके से जाएगा अगर ये करेक्ट होगा तो, क्योंकि जब मार्केट ऊपर जाता है तो ये सीधे जाते हैं, अगर मार्केट गिरता है करेक्ट होता है तो घूमते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे आके ये सपोर्ट ले सकता है इस एरिया में, ठीक है। तो ये इसका अच्छा, जहाँ से देखो सपोर्ट कैसे ड्रॉ करते हैं, ये इस तरीके से गया जहाँ से करेक्शन हुआ, ठीक है, फिर ये ऊपर गया, इसको क्रॉस किया बट ये ब्रेकआउट दे नहीं पाया, फेल हो गया ब्रेकआउट, ठीक है, फिर नीचे आया। तो बेसिकली ये जो सपोर्ट बनेगा इसी लेवल का बनेगा, और एक अच्छा खासा सपोर्ट अगर बनाना चाहो तो यहाँ पे बनेगा। पहला सपोर्ट तो इस लेवल पे है, दूसरा सपोर्ट इस लेवल पे है। तो मैं दोनों लेवल को ड्रॉ कर देता हूँ, फिर मैं इसके थोड़ा सा मनी कंट्रोल पे देख लेता हूँ न्यूज़ वगैरह क्या है, ठीक है। तो एक तो सपोर्ट आपका ये एरिया हो गया अगर अच्छा खासा सपोर्ट की बात करेंगे तो, और दूसरा सपोर्ट का एरिया ये हो गया आपका, ठीक है। <clears throat> तो ये सपोर्ट हो गया यहाँ पे, एक सपोर्ट और ये दूसरा सपोर्ट, सपोर्ट सेकंड, ठीक है, फर्स्ट, ठीक है, ये सपोर्ट हो गया। मनी कंट्रोल की बात करते हैं, चल लेते हैं। मनी कंट्रोल में आप देखिए यहाँ पे नैस्डैक और ये सब जो भी है, <clears throat> नैस्डैक थोड़ा सा ग्रीन है, एस एन पी थोड़ा सा ट्रेड में है और ये फ्लैट है डाउ जोन्स। अब अगर यहाँ पे देखते हैं LICI, ठीक है, LICI पे आते हैं और देखते हैं ये उन्नीस ढाई परसेंट करेक्ट हुआ था लास्ट टाइम, ठीक है। और इसमें जो वीकनेस है सिक्स है, चूंकि ये मेरा प्रो है, यस, तो यहाँ पे हम वीकनेस देख सकते हैं, ठीक है। ये देखो यहाँ पे डिक्लाइन नेट प्रॉफिट, इसमें decline in quarterly, decline profit every quarter, past two quarters, decline net cash flow, fall in quarterly revenue, revenue इनका गिरा है, ठीक है, डिक्लाइन ऑपरेटिंग मार्जिन। सो देखो छह वीकनेसेस हैं। अगर अपॉर्चुनिटी की नाइन स्ट्रेंथ है, strong momentum, strong annual EPS growth है, efficiency in managing asset generate, तो इनके जो असेट को मैनेज करके प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं, ठीक है। कंपनी के पास कोई डेट नहीं है, ठीक है। Company with zero promoter pledge, promoter जो भी इन्वेस्ट किया है इसमें उन कोई उधार नहीं है, लाइक प्लेज नहीं है शेयर, ठीक है।
मोमेंटम बुलिश है, ठीक है। चार्ट थोड़ा सा सीधा हो गया है तो ये थोड़ा सा रिस्की है राइट नाउ, एंड क्योंकि फोमो क्रिएट हो जाता है ना, लोग सब बाई कर रहे हैं तो खुद बाई कर रहे हैं। राजीव जैन इज जी क्यू कब का है, बारह दिसंबर का है ना, तो अभी टाइम वो निकल गया है। Partner score it big Adani surge but L I C portfolio stay in red, ठीक है। तो कुछ है, इसको आप न्यूज़ पढ़ेंगे तो अंदर आपको समझ में आएगा। बाकी इसका जो है नीचे आके देखेंगे तो ये जो है नेट प्रॉफिट की बात करें, रेवेन्यू की बात करें तो इंक्रीज हो रहा है डे बाय डे, ठीक है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट तो अच्छा खासा इंक्रीज हुआ है इनका। सोचो चार हज़ार करोड़ था, उसके बाद सीधा छत्तीस हज़ार करोड़ हुआ है इनका नेट प्रॉफिट। तो इसका मतलब है कि है इसमें दम, ऐसा नहीं है। और हो सकता है ये अंडर वैल्यूड हो, और इसमें सारा प्रमोटर ही है। प्रमोटर इसमें जितने भी है 96.5% प्रमोटर, एफ आई आई इसमें ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किए, 0.1%, मतलब फॉरेन इन्वेस्टर तो है ही नहीं इसमें। अगर डी आई आई की बात करें तो यहाँ पे देखो इसमें डी आई आई की जो है स्टेक्स पहले 0.91% थी, अभी 0.83 से अब आ गए 0.84%, ठीक है। तो डी आई आई की भी प्रमोट इसमें जो है ज़्यादा स्टेक्स नहीं है। अगर पब्लिक सेक्टर की बात करें तो पब्लिक सेक्टर 2.5 है, पिछली बार 2.58 था, तो थोड़ा पब्लिक रिटेलर, रिटेलर का कम हुआ, ठीक है। अदर की बात करें तो कुछ भी नहीं, 0.01%, ठीक है। तो इस तरीके से इनका मार्केट कैप की बात करें तो एल आई सी का मार्केट कैप है जो लगभग पाँच लाख तीन हज़ार पाँच सौ चौंसठ करोड़ का है, ठीक है। S B I life insurance का एक लाख पैंतालीस हज़ार है, एच डी एफ सी का एक लाख चौवालीस हज़ार है, आई सी आई सी प्रूडेंशियल चौहत्तर हज़ार है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इसमें आ, इनकी जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो छत्तीस हज़ार करोड़ का है, नेट सेल की बात करो तो सात लाख इकहत्तर इक्यासी हज़ार करोड़ का है, ठीक है। तो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दे रहा है एल आई सी जो है, अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा है, ठीक। तो इस टाइम इसमें लॉन्ग टर्म में तो बहुत अच्छा है, ठीक, बट अभी के लिए तो अभी के लिए ऑलरेडी ये सर्च कर चुका है, तो हमें थोड़ा सा वेट करके थोड़ा सा पुल बैक आ जाए, एक अच्छे से आठ दस परसेंट का करेक्शन आ जाए, उसके बाद हम ले तो बेटर स्थिति में रहेंगे, ठीक है। अदरवाइज अगर आप ही टॉप पे बाई कर लेंगे तो जो है अभी हो सकता है करेक्शन हो मार्केट में और फिर ये नीचे आए तो फिर दोबारा लेने का मौका मिलेगा तो नीचे लीजिए, अगर ऊपर ही ले लीजिए सारा कैपिटल वहीं खत्म हो गया तो फिर तो मुश्किल है ना, ठीक। ये डिविडेंड भी दे चुका है तीन रुपये का, तीन रुपये क्या ही होता है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक।